हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेकर आई हूँ जो आपके हाथ और पैरों को एकदम गोरा बना देगा। आज के युग में गोरा रंग पाना हर व्यक्ति चाहता है। हम अपने हाथ और पैरों को आकर्षित बनाने के लिए कई प्रकार के बाजार में उपलब्ध ब्यूटी प्रोडक्ट का इस्तेमाल करते हैं, किंतु इन सभी के इस्तेमाल के बाद भी जब हमारे सामने कोई परिणाम नहीं आते हैं तो हम काफी निराश हो जाते हैं। आज हम आपको एक ऐसा घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं जिसको अपनाने के बाद आप चाहे लड़का हो या लड़की, सभी के हाथ और पैरों को गोरा बना देगा और एक चमकदार त्वचा प्राप्त होगी। आइए जानते हैं वह कौन सा घरेलू नुस्खा है जिसको अपनाने से आप एक चमकदार और खूबसूरत त्वचा प्राप्त कर सकते हैं। और इन घरेलू उपायों से आपको किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होगा, क्योंकि ये पूरी तरह से आयुर्वेदिक होते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं क्या है नुस्खा। इससे पहले अगर आपने मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसके लिए आपको सबसे पहले खाली कटोरी लेनी है और इस खाली कटोरी में दोस्तों आपको सबसे पहले लेना है वो है क्लिनिक प्लस शैम्पू। हम इसमें एक शैम्पू लेंगे और पूरा काट कर इसमें ऐड कर देंगे। दोस्तों शैम्पू में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे हाथ और पैरों से गंदगी को बाहर निकाल देते हैं और हमारे हाथ और पैर काफी ज्यादा गोरे, चमकदार और सुंदर दिखने लगते हैं। अब इसके बाद हम अगली चीज लेंगे वो है दोस्तों सिंपल वाला colgate का पेस्ट, और इसमें हम इतनी सी मात्रा में colgate का पेस्ट ऐड करेंगे। देखिए दोस्तों, हमें इतनी सी मात्रा में इसमें colgate का पेस्ट ऐड करना है। colgate आपकी त्वचा की रंगत सुधारने में सहायता करता है। colgate में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो आपकी त्वचा को गोरा बना देता है। यह आपकी त्वचा का पिगमेंटेशन भी कम करता है, जिससे आप अच्छी दिखते हैं, अच्छा महसूस भी करते हैं। अब इसके बाद हम अगली चीज लेंगे वो है दोस्तों आधा कटा हुआ नींबू, और इसमें हम पूरा निचोड़ देंगे। नींबू के रस में भरपूर मात्रा में अम्ल और प्राकृतिक शुगर होता है। नींबू के रस में कई फायदेमंद पोषक तत्व होते हैं जो हमारी त्वचा व शरीर को कई लाभ देते हैं। इसको हम बाहरी सुंदरता के साथ साथ और भी कई शारीरिक फायदों के लिए प्रयोग कर सकते हैं। नींबू के प्राकृतिक अम्ल बहुत ही सरल तरीके से मृत कोशिकाओं को निकालते हैं, उम्र के साथ होने वाली झुर्रियों को कम करते हैं, अनचाहे धब्बों को भी कम करता है और चेहरे पर होने वाली सभी बीमारी को खत्म करता है। इसमें मौजूद अम्ल तेल को सोख लेता है तथा छिद्रों को बंद कर देता है। अब इसके बाद हम इन तीनों चीजों को अच्छे से मिला लेंगे। देखिए दोस्तों, ये हमारा अच्छे से मिक्स होके तैयार है। अब इसे जो लगाने का तरीका वो ये है, आप इस तरीके से अपनी उंगलियों पर लेकर इस तरीके से अपने हाथ और पैरों पर इसे लगा लें। दोस्तों आपको अपने हाथ और पैरों पर मसाज करनी है इस तरीके से।
आप जहां पर कालापन दिखता है आप वहीं पर इसको यूज कर सकते हैं। आपकी गर्दन, कोहनी, घुटने, जहां पर भी आपका कालापन है आप वहां पर इस पेस्ट को लगा सकते हैं। इस तरीके से आपको कम से कम पांच मिनट तक मसाज करनी है। पांच मिनट के बाद आपको इसी तरीके से इसे लगा हुआ छोड़ देना है। फिर आपको दोस्तों ज़्यादा पानी से इसे धोकर साफ कर लेना है। इस नुस्खे को आप हफ्ते में तीन बार करें। तीन बार के इस्तेमाल से आपके हाथ और पैर काफी ज्यादा गोरे, चमकदार और सुंदर दिखने लगेंगे। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इससे ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और मेरे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, जिससे कि नई नई वीडियो, नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। मैं आपके लिए फिर लाती हूँ कोई अच्छा सा वीडियो। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।